नमस्कार प्यारे बच्चों, SV ACADEMY की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा तीन में पाठ नंबर चार स्वच्छता की आदत के संबंध में लास्ट अध्याय यानी कि लास्ट भाग इसका करेंगे। इस पाठ में हमने स्वच्छता से संबंधित जानकारी हासिल की, जिसके संबंधित आपको ये बताया गया था कि रोज नहाना लगता अच्छा, सदा रहेगा स्वच्छ वो बच्चा। खुले में शौच कभी ना जाओ, हैजा उल्टी दस्त भगाओ। रानी बिटिया सीखे ये बातें, नाखून दांत से कभी ना काटे। ढका हुआ खाना तुम खाओ, बीमारी को दूर भगाओ। जिसके संबंध में हमने स्वच्छता से जुड़ी हुई हर बात के बारे में ध्यान दिया। जैसे कि शौच जाने के बाद हमें अच्छी तरह अपने साबुन से हाथ धोने चाहिए। दूसरा, दांतों को रोज मंजन ब्रश करके साफ करना चाहिए। तीसरा, अपने नाखूनों को रोज काटना, नाखूनों को काटना चाहिए ताकि उसमें जमी हुई मैल भोजन के रास्ते आपके शरीर के अंदर ना जा सके। अगर वो मैल हमारे अंदर चली जाती है तो हमें अनेक बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए कम से कम हफ्ते में दो बार अपने नाखून जो हैं वो अवश्य काटें। रोज दंत मंजन करना चाहिए। तो उससे क्या होता है कि दांतों की सफाई अगर आप नीम के दातुन या ब्रश से करेंगे तो उससे आपके दांत जो है वो स्वस्थ रहेंगे। इसके पश्चात आगे का पाठ हम देखते हैं। बताया गया है कि हमने इस पाठ से कौन-कौन सी चीज़ें सीखी। सबसे पहले शरीर के सभी अंगों, आँख, नाक, कान, दांत, बाल, हाथ आदि की नियमित सफाई जो है वो बहुत आवश्यक है। क्या बोल रहे हैं इसमें कि शरीर के सभी अंग, आँख, आँखों को कैसे बताया था आपको कि आँखों को हमेशा स्वच्छ जल से धोना चाहिए। नाक, जुकाम होने पर जो अपने पास आपको रुमाल रखना चाहिए, टिश्यू पेपर रखना चाहिए। कान में कभी भी नुकीली चीज़ नहीं डालनी चाहिए। दांतों को ब्रश और मंजन से साफ करना चाहिए। बालों को धोना चाहिए। हाथों की सफाई के लिए हाथों के नाखूनों को नियमित रूप से काटना चाहिए। दूसरी बात भाई बताई थी इन्होंने कि स्वस्थ शरीर अच्छी आदतों पर निर्भर करता है। अगर हमारे में अच्छी आदतें होंगी तो हमारा जो शरीर है वो स्वस्थ रहेगा। तीसरा, प्रातःकाल उठकर दांतों को साफ करना और खाने से पहले हाथ धोना, शौच के बाद हाथ धोना, नियमित स्नान करना आदि जो है वो अच्छी आदतें होती हैं।
शरीर की सफ़ाई के साथ साथ घर, विद्यालय एवं सार्वजनिक स्थानों को भी स्वच्छ रखना चाहिए। हमें शरीर की सफ़ाई तो है ही है, लेकिन इसके बाद विद्यालय व सार्वजनिक स्थानों को भी हमें स्वच्छ रखना चाहिए। जैसे बताया कि सार्वजनिक स्थान कौन से हैं? विद्यालय हो गया, फिर बस स्टैंड हो गया, फिर जैसे मान लो मंदिर है, वहाँ पे भी सार्वजनिक जाते हैं, मंदिर हो गया। इसके अतिरिक्त मार्केट में आप जाते हो, बहुत सी चीज़ें हैं जहाँ पे हम सार्वजनिक स्थान जो होते हैं, वहाँ पे भी हमें स्वच्छता बनाए रखनी चाहिए। उसके पश्चात ये कह रहे हैं कि हमें सदैव कचरा जो है वो कूड़ेदान में ही डालना चाहिए। जो कचरा जो होता है, अगर हमारे घर से कचरा निकल रहा है, अगर हम बाहर भी कचरा अगर मान लो खाने की चीज़ें ले रहे हैं तो आसपास कहीं कूड़ेदान होगा तो हमें वो कचरा जो है वो कूड़ेदान में ही डालना चाहिए। उसके पश्चात त्योहारों पर मांडने, रंगोली, फूल पतली व पत्तियों व बिजली के छोटे बल्ब आदि से सजावट की जाती है। कि त्योहारों पर मांडने, रंगोली, फूल पत्तियाँ व बिजली के छोटे बल्ब जो होते हैं, उनसे सजावट की जाती है। उसके पश्चात जनप्रतिनिधि विभिन्न योजनाओं द्वारा हमारे क्षेत्र का विकास करते हैं। जनप्रतिनिधि, जिसके संबंध में आपको मैंने बताया था कि गाँव में सफ़ाई, जल, बिजली, सड़कें, सिंचाई आदि की व्यवस्था ग्राम पंचायत करती है। ग्राम पंचायत का मुखिया कौन होता है? सरपंच होता है। इसके सदस्य जो होते हैं, वार्ड पंच होते हैं। सरपंच तथा वार्ड पंच का चुनाव जो है वो जनता द्वारा किया जाता है। इसी प्रकार शहरों में नगर पालिका बड़े बड़े शहरों में नगर परिषद व उससे बड़े शहरों में नगर निगम होते हैं। इन्हें शहरी निकाय कहते हैं। उनके प्रतिनिधियों का चुनाव जनता करती है, जिसे पार्षद कहते हैं। सरकार अलग अलग योजनाओं के लिए उन्हें धन देती है और उन्हें ये धन जो होता है, ये जो धन होता है, कुछ ये धन जो होता है, वो संस्थाओं अपने स्तर पर भी जुटाती हैं। इनसे हमारे गाँव व शहरों का विकास होता है। तो इसके बारे में हमने चर्चा की थी, हमने क्या सीखा उससे संबंधित भी चर्चा की। आज हम इसके कुछ खाली स्थान और मिलान करेंगे, जो आप अपनी कॉपी में साफ साफ और सुंदर सुंदर लिखेंगे। तो लिखना शुरू करो। खाली स्थान देखिए कि हमें सदैव कचरा किसमें डालना चाहिए? कूड़ेदान में। ये आपका खाली स्थान हो गया। हमें सदैव कचरा कूड़ेदान में डालना चाहिए। जो कचरा होता है हमें कहीं इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए, हमेशा वो कचरा हमें कहाँ डालना चाहिए? कूड़ेदान में। उसके बाद ये कह रहे हैं स्वस्थ शरीर अच्छी आदतों पर निर्भर करता है। जो हमारा स्वच्छ शरीर होगा वो अच्छी आदतों पर निर्भर करता है। अच्छी जो आदतें होती हैं उस पर निर्भर करता है। अच्छी आदतें आपको बताया है कि रोज़ आपको स्नान करना चाहिए, रोज़ मंजन ब्रश करना चाहिए, रोज़ आपको जो है अपने शरीर के लिए स्वच्छ और साफ कपड़े पहनने चाहिए और हमें उचित भोजन खाना चाहिए, पौष्टिक भोजन खाना चाहिए। तो स्वस्थ शरीर जो होता है अच्छी आदतों पर निर्भर करता है। अगर आप में वो अच्छी आदतें होंगी तो आपका शरीर जो है वो स्वस्थ रहेगा। उसके बाद गंदगी हटाओ, पर्यावरण बचाओ। अगर आप अपने आसपास की गंदगी को हटाओगे तो आपका पर्यावरण जो है वो बचा रहेगा। अपने पर्यावरण को बचाओ, जो आपने पेड़ पौधे लगा रखे हैं, जीव जंतु हैं, अपने सब उनको बचाना है, क्योंकि ये हमारे किसी न किसी रूप में सहायक होते हैं। और पेड़ पौधे तो हमारे लिए प्राणवायु देते हैं। हम जिससे सांस ले रहे हैं वो प्राणवायु हमें पौधों से मिल रही है। तो कहते हैं कि गंदगी हटाओ और पर्यावरण बचाओ। उसके बाद है स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है। अगर हमारा शरीर स्वस्थ होगा तो हमारा मस्तिष्क भी जो है वो स्वस्थ ही रहेगा। तो एक स्वस्थ शरीर होता है, उसमें ही स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है। उसके बाद मिलान देखो, इन्होंने एक तरफ दे रखा है कचरा, फूल, झाड़ू और विद्यालय। तो कचरे से संबंधित यहाँ पे क्या आया गया है? कूड़ेदान। कचरा जो है वो कहाँ डालना चाहिए? कूड़ेदान में। आगे फूल है, फूल से क्या बनाई जाती है? माला। गणवेश सफाई तो की नहीं जाती तो माला बनाई जाती है। झाड़ू से क्या किया जाता है? सफाई की जाती है। झाड़ू से क्या किया जाता है? सफाई की जाती है। और विद्यालय गणवेश, विद्यालय में हम गणवेश अपनी वर्दी पहन के जाते हैं, पूरे गणवेश में जाते हैं। दोबारा से देखो, कचरा, कूड़ेदान, फूल से माला, झाड़ू से सफाई, विद्यालय में गणवेश। तो ये हो गया आपकी मिलान। खाली स्थान दोबारा से देख लो कि हमें सदैव कचरा जो है वो कूड़ेदान में ही डालना चाहिए। दूसरा, स्वस्थ शरीर अच्छी आदतों पर निर्भर करता है। जो स्वस्थ शरीर होता है वो अच्छी आदतों पर निर्भर करता है। उसके बाद गंदगी हटाओ, पर्यावरण बचाओ। गंदगी को हटाओ और पर्यावरण को बचाओ। और चौथा आएगा, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है। तो ये हो गया आपके खाली स्थान और मिलान। इनको आप जल्दी से देख के उतार लीजिए, अपनी कॉपी में साफ साफ और सुंदर सुंदर कर लीजिएगा। धन्यवाद। जल्दी से उतारिए अब।